Hello guys, welcome back to my YouTube channel Salonfact. Guys, आज का जो मैं टॉपिक लेकर आया हूँ उसका नाम है Botox Treatment. गाइस, काफ़ी ज़्यादा मेरे लोग कमेंट में पूछ रहे थे कि Botox Treatment के ऊपर एक Theory बनाए, कैसे करते हैं इसके बारे में बताएं। काफ़ी ज़्यादा कमेंट आने के बाद मैंने ये टॉपिक को चूज़ करा है, Botox Treatment kya hai. वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना गाइस। इसमें मैं बताने वाला हूँ कि Botox Treatment कैसे किया जाता है और कौन से हेयर पर ये किया जाता है, उसका रिजल्ट कैसे आता है। और ये सेम डे वॉश है गाइस। जैसे कि हम केराटिन जो करते हैं ना, उसके लिए हम नेक्स्ट डे या फिर दो दिन बाद आफ्टर वॉश के लिए बुलाया जाता है क्लाइंट को। लेकिन इस ट्रीटमेंट में ये एक एडवांस ट्रीटमेंट है जिसका रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, काफ़ी ज़्यादा सिल्की एंड शाइनिंग होता है, हेयर को बहुत फ्रिजीनेस से ख़त्म करता है और बहुत ही ज़्यादा मतलब इसका रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट होता है। और इस टाइम तो ये काफ़ी ज़्यादा सैलून में यूज़ हो रहा है कि Botox Botox बहुत ज़्यादा सैलूनों में ये केटी का Botox जो है काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो रहा है। केटी का भी Botox काफ़ी ज़्यादा अच्छा है गाइस, मैंने इसको पर्सनली यूज़ किया हुआ, शॉर्ट्स बना के वीडियो डाल रखी है, आप जाके देख सकते हैं उसका रिजल्ट कैसा है। आज इस वीडियो में आपको थ्योरिकली बताऊंगा कि Botox कैसे यूज़ किया जाता है। जैसा कि केटी का मैंने यूज़ किया उसकी Theory मैं आपको बता देता हूँ कैसे यूज़ करते हैं। वीडियो के एंड तक गाइस ज़रूर देखना। अगर आप वीडियो पे मेरे न्यू हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना and don't forget to press the bell icon. Guys, इस तरह के वीडियो मैं काफ़ी लाता रहता हूँ। अगर आपको हेयर केमिकल कलर कोर्स कुछ भी सीखना हो तो मेरे चैनल पे हर वीडियो अवेलेबल है। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस मैं पहले बता दूँ, Botox एक ट्रीटमेंट है, जैसे कि हम केराटिन करते हैं, लेकिन ये केराटिन से एडवांस ट्रीटमेंट है। जैसे कि मैंने बताया ये सेम डे वॉश ट्रीटमेंट है। ये आप Botox Treatment आप कौन से हेयर पे कर सकते हैं गाइस? जैसे कि आपने क्लाइंट के ग्लोबल करा है, ग्लोबल किया हुआ है या कोई हाईलाइट्स वगैरह की है। कुछ ट्रीटमेंट होते हैं, जैसे कि आज आपने ग्लोबल करा और उस पर ट्रीटमेंट यूज़ किया तो हमारा जो कलर होता है वो हो जाता है फेड। लेकिन इस Botox में ऐसा कुछ नहीं है, आप सेम डे ग्लोबल और सेम डे ही आप Botox कर सकते हैं। Then जो फ्रिजी हेयर होते हैं जिनमें बिल्कुल भी शाइन नहीं होती, काफ़ी ज़्यादा फ्रिजी होते हैं, आप उस पर ये Botox यूज़ कर सकते हो। ड्राई हेयर पे यूज़ कर सकते हो। टोटली मिला के आप डैमेज हेयर पे भी Botox कर सकते हो। गाइस जाहिर सी बात है, आप कोई हेल्दी हेयर पे तो कोई ट्रीटमेंट करोगे नहीं ऐसा कुछ। तो then हम बात पर आते हैं कि ये कितने परसेंट स्ट्रेट देता है। गाइस ये पंद्रह से अट्ठारह परसेंट आपको स्ट्रेट लुक दे देता है। अगर आप पूछते हैं मेरे से कि Botox अच्छी है या फिर केराटिन अच्छी है, तो मैं आपको यही बोलने वाला हूँ कि वो क्लाइंट पे डिपेंड करता है। अगर क्लाइंट को सेम डे वॉश चाहिए और अपने टेक्सचर को सेम रखना है, then उनको बिल्कुल भी टेक्सचर चेंज नहीं करना है और ट्रीटमेंट से अपने बालों को अनफ्रीजी सिल्की एंड शाइन बनाना है, तो आप Botox Treatment उनको दे सकते हैं।
तो गाइस ये पंद्रह से अट्ठारह परसेंट आपको स्ट्रेट लुक देता है विदाउट फॉर्मल्डिहाइड, जीरो परसेंट। गाइस मैं आज बता दूँ आपको कि इसमें जीरो परसेंट जो है ना वो हमारा फॉर्मल फॉर्मल्डिहाइड जो केमिकल में काफ़ी ज़्यादा होता है। कुछ केमिकल होते हैं जो हमारे को नुकसान करते हैं, उसमें से एक केमिकल ये भी है फॉर्मल्डिहाइड। ये केमिकल जो कैरेटिन हम करते हैं ना गाइस, हमारी आंखों में लगता है, वो जो आंखों में लगता है वो है फॉर्मल्डिहाइड, जो इसमें जीरो परसेंट है। इससे आइस बर्न भी नहीं होगी आपकी, जो मॉइस्चर काफ़ी ज़्यादा लगता है, क्लाइंट काफ़ी ज़्यादा इरीटेट हो जाते हैं। इस Botox Treatment में ऐसा कुछ नहीं है जो आपकी आइस को बंद करे। अब गाइस इसको कैसे यूज़ करते हैं, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ कि Botox Treatment कैसे यूज़ करते हैं। गाइस आप वीडियो के एंड तक जरूर देखा करो ताकि आपके माइंड में कोई डाउट हो वो अच्छे से क्लियर हो जाए। मेरी वीडियो में प्रॉपर समझाया जाता है, फिर भी आप क्वेश्चन ऐसे करते हो तो जिसका आंसर वीडियो में ही होता है, इसका मतलब आप वीडियो पूरी देखते ही नहीं हो। तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, स्टेप वन आपको क्या करना है, केटी का ही केटी का ही क्लैरिफाइंग शैम्पू लेना है आपको, आपको अच्छे से वॉश कर लेना है और वॉश आपको अच्छे से करना है टू टाइम्स, टू टाइम्स आपको वॉश करना है और क्यूटिकल्स अच्छे से ओपन हो जाए आपको तब तक वॉश करना है। क्यूटिकल्स ओपन हो जाएगी, आपको कैसे पता होगा, बालों में एक जाल सा एक रफनेस आ जाएगी जो बालों के पीएच को आगे बढ़ा देती है। बालों के पीएच लेवल जो होता है पोटेंशियल हाइड्रोजन, वो उसको आगे बढ़ा देती है, यानी एट नाइन तक लेवल पर ले आती है तो बाल को एकदम ड्राई कर देती है, क्यूटिकल्स अच्छे से ओपन हो जाते हैं। देन आपको क्या करना है, हेयर को ड्राई करना है। इसमें हेयर ड्राई आप गाइस हंड्रेड परसेंट करेंगे क्योंकि कैरेटिन से बिल्कुल ही अलग ही ट्रीटमेंट है। देन आपको क्या करना है, एप्लीकेशन करनी है, आपने करनी है एप्लीकेशन Botox की। जैसा कि मैं बता रहा हूँ केटी का Botox है, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। आपको ज़्यादा नहीं निकालना, थर्टी एम एल ही निकालना है। अगर क्लाइंट की डेंसिटी ज़्यादा है तो आप उससे ज़्यादा एक्स्ट्रा निकाल सकते हो। देन आपको थर्टी एम एल ही निकालना है। और आपको इसकी एप्लीकेशन मैं आपको बता दूँ, आपको इसकी जो एप्लीकेशन है ना वो डैब डैब करके लगा लेनी है। डैब डैब का मतलब मेरा ये है कि मान लीजिए ये हमारी स्कैल्प है, ये हमारा हेयर सॉफ्ट है, हेयर ये रूट्स होगी, रूट से आपको हमेशा एक से दो इंच छोड़ के ये क्रीम एप्लीकेशन देनी है। ध्यान रखें कि ये जो Botox Treatment क्रीम है ये स्कैल्प पर ना लगे और आपको नीचे लेंथ पर अच्छे से एप्लीकेशन देनी है। डैप डैप का मतलब ये है कि जैसे कि आपने ब्रश को एक डॉट यहाँ लगाया, एक डॉट को यहाँ लगाया, एक डॉट को यहाँ लगाया, देन आपको क्या करना है, अच्छे से मल्सीफाई कर लेना है, अच्छे से बालों पर लगा देनी है। इसलिए इसकी क्वांटिटी कम भी लगती है क्योंकि ये कैरेटिन की तरह ही डैप डैप करके लगती है।
कुछ लोग ज़्यादा लगा देते हैं, फिर उनको ज़्यादा टाइमिंग रखनी पड़ती है और फिर ड्राई करने में भी मुश्किल होता है कि बहुत ज़्यादा चिपचिपा लुक आता है। इसी कारण आता है कि आप ज़्यादा क्वांटिटी में Botox को लगा देते हैं। Then आपको अच्छे से इमल्सीफाई करना है, एप्लीकेशन मैंने आपको बता दी है, बता दी है। Then आपको इसको हेयर पे लगा के रखना है। कम से कम इसकी हेयर पे जो आप लगा के रखोगे, इसका जो टाइमिंग है वो है guys thirty five to forty five minutes. ठीक है guys, thirty five forty five minutes का मतलब ये है कि वो आपके टेक्सचर पर डिपेंड करता है। अगर बाल ज़्यादा ही थिन है तो आप थर्टी फाइव, अगर ठीक है आपको लगता है कि रेसिस्टेंट हेयर है तो फोर्टी फाइव मिनट्स आप उसको लगा के रख सकते हैं। तो गाइस अब बात आती है कि अब हमें क्या करना है। आपको क्या करना है, जो हेयर पे अच्छे क्रीम लगा रखी है आप शावर कैप भी लगा सकते हो या फिर इस प्रोसेस को आप स्किप भी कर सकते हो। थर्टी फाइव से फोर्टी फाइव मिनट्स रखने के बाद आपको क्या करना है, फिफ्टी परसेंट जो हेयर आपके वो आपको कोल्ड एयर में सुखाने हैं बाल। ठीक है गाइस, कोल्ड एयर में आपको बाल सुखाने हैं। Then जो थर्टी परसेंट बचेंगे हेयर वो आपको मीडियम, मीडियम एयर में सुखाने हैं। और गाइस जो ट्वेंटी परसेंट हेयर रह गए आपके वो आपको फुल हीट पर करके सुखाने हैं, फुल हीट पर। जैसे कि मैंने बताया केराटिन की तरह ये आंखों को आई बर्न नहीं करेगी गाइस। और आपको जो फुल हीट पर सुखाने हैं वो आपको पैडल ब्रश, जिसको आप फ्लैट ब्रश भी बोलते हो, उससे आपको कर लेना है blow dryer, straight blow dry. और ब्लो ड्राई करते समय मैं आपको बता दूं गाइस, जो ड्रायर की नोज़ल होती है ना, ड्रायर की नोज़ल का मतलब मेरा क्या है, जो ड्रायर होता है ना उसके आगे जो आप नोज़ल लगाते हो, ड्रायर होता है उसके आगे जो आप नोज़ल लगाते हो जिसमें से ब्लो निकलती है आपकी, उसको आपको हमेशा नोज़ल को डाउन करके चलाना है। डाउन का मतलब है कि ऐसे बालों को सुखाना है, एकदम ऐसे ऐसे बाल नहीं उड़ाने हैं, बालों को फिंगर से पकड़ के अच्छे से नीचे नीचे, जैसे कि आपका हेयर का सेक्शन है तो हीट आप ऐसे डाउन नीचे से ऐसे देंगे। ओके गाइस, नेक्स्ट जो हम आते हैं वो हमारा फ्लैट आइनिंग। फ्लैट आइनिंग आपको कर लेनी है। और आपको टेम्परेचर मैं बता दूं गाइस, वो तो आपके क्लाइंट के टेक्सचर पर ही डिपेंड करता है कितना आइनिंग का टेम्परेचर आपको रखना है। जैसे कि आपको 180 से मैं बता दूं आपको 180 से 230 डिग्री तक का आप टेम्परेचर रख सकते हैं, वो डिपेंड करता है आपके हेयर क्लाइंट के टेक्सचर पर। हेल्दी बाल है तो आप 210 तक रख सकते हैं, 230 भी रख सकते हैं, लेकिन हेल्दी है, वर्जन इलास्टिसिटी बहुत ही ज़्यादा कम है तो आप 190, 200 इतना रख सकते हैं। अब बात करते हैं गाइस, फ्लैट आइनिंग के बाद आपको क्या करना है, आपको 10-15 मिनट का वेट करना है, 10 से 15 मिनट का वेट करना है। आप कहेंगे कि इधर हम वेट क्यों करें, हमने तो सिर्फ आयनिंग करी है, कोई क्रीम एप्लीकेशन थोड़ी करी जो वेट करेगा। गाइस इस टाइम क्लाइंट के बाल जो होते हैं वो होते हैं गर्म। जब हम आयनिंग करते हैं क्लाइंट के बाल हो जाते हैं गर्म, तो इसलिए हमें वेट करना पड़ता है ताकि गर्म बाल पे आप ठंडा एकदम पानी डालेंगे तो आपको खुद ही पता है हेयर का क्या हाल हो जाएगा। तो हम दस पंद्रह मिनट के बाद देखेंगे क्लाइंट के बाल ठंडे हो चुके हैं। तो आप क्या करेंगे, जैसा कि मैंने बताया था ये सेम डे वॉश ट्रीटमेंट है, आपको क्या कर लेना है वॉश। और वॉश आपको कैसे करना है, जस्ट वाटर, यानी कि ये हो गया हमारा रिंस। आपको खाली पानी से रिंस करना है और आपको शैम्पू इसमें यूज़ नहीं करना है। गाइस मैं स्पेशली लिख देता हूँ, इसमें शैम्पू आपको यूज़ नहीं करना है, आपको यूज़ करना है केटी का ही। जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है मास्क आता है जिंजर मास्क, वो आपको बालों में अप्लाई कर देना है। जिंजर मास्क जो आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर, स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा वही आपको यूज़ करना है। देन आपको क्या कर लेना है गाइस, आपको करना है बालों को अच्छे से टॉवल ड्राई। टॉवल ड्राई के बाद गाइस आपको करना है एक पंप सीरम ले लेना है आपको। केटी का भी ले सकते हो, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आएगा कि केटी की सर्विस चल रही है Botox की, तो केटी में आता है बोटोनिकल रोज़ ऑयल जो आपको बालों का फ्रीजी फ्री करेगा और एक बालों में एक अच्छी पॉलिश शाइन देगा। होम केयर की भी मैं बात बता दूँ गाइस, अगर आप ये ट्रीटमेंट करते हैं तो क्लाइंट को कौन से शैम्पू दे सकते हैं, तो मैं बता दूँ गाइस, आप केटी के जो शैम्पू कंडीशनर आते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ये वाले आप शैम्पू क्लाइंट को दे सकते हैं। एक दिन छोड़ के वॉश हेयर वॉश कर सकते हैं। और मैं बता दूं उसका जो रिजल्ट है कितने दिन तक रहता है। अगर आप मेरी वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं तो उनका एक बेनिफिट हो जाएगा, उनको पता चल जाएगा कि इसका रिजल्ट कितने दिन तक रहने वाला है। गाइस ये मैं मंथ के हिसाब से नहीं बताऊंगा, क्योंकि ये जो ट्रीटमेंट है केराटिन भी कोई ट्रीटमेंट, कोई सा भी ट्रीटमेंट है वो वॉश के ऊपर होता है। इसका जो रिजल्ट है वो थर्टी टू फोर्टी वॉश तक आपके रहता है, यानी कि फोर मंथ आराम से इजीली ये आपके बालों में रहेगा और इससे अच्छा ट्रीटमेंट आपको कहीं नहीं मिलेगा। गाइस आई होप आपको अच्छे समझ आ गया होगा कि Hair Botox कैसे यूज़ किया जाता है, Botox Treatment kaise karte hai, कौन से हेयर पे करते हैं। तो गाइस इस वीडियो ने आपको थोड़ी सी भी हेल्प करी होगी तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना and don't forget to press the bell icon.